जन्ता कॉंग्रेस शतीजगर के प्रदेश अध्यक्ष अमित जोगी युवाओं की बिरोजगारी और करमचारियों की मांगो को लेकर उपवास पर बैठे हुए हैं। उन्होंने पूर्विधायक के रूप में मिलने वाली पेंशन नहीं लेने की घोशना की है। युवा बेरोजगारों और करमचारियों की मांगो को लेकर अमित जोगी लगता दूसरे दिन भी उपवास पर बैठे रहे जन्ता की कई मांगो को लेकर अमित जोगी अपने ही निवास पर अनुग्रह में उपवास कर रहे हैं। जन्ता कांग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष अमित ने कहा कि जब तक हमारे बेरोजगार नौजवानों को राज्य सरकार नौक्री नहीं देती अन्यमित करमचारियों का नियमिती करण नहीं करती तब तक वे विधायक पेंशन नहीं लेंगे। अमित ने कहा कि विधायक की हैसियत से मार्च 2016 में उन्होंने विधायक वेतन ब्रद्धी का भी विरोध किया था और इसके लिए उन्होंने ततकालीन भाजपा अध्यक्ष अमित शाह और ततकालीन कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को पत्र लिखकर पूरे विशय स अवगत भी कराया था उन्होंने कहा मेरा मानना था कि जिस समय हमारा प्रदेश भीशन सूखे की समस्या से जूज रहा है उस समय सरकार का विधायकों की वेतन ब्रद्धी करना ठीक नहीं है उन्होंने लागू की हुई वेतन ब्रद्धी को भी कभी स्विकार नहीं किया बल महत्या करने वाले हरदेव सिन्हा के परिवार को दे दी है। विधायकों की तन्खा चार मुना बढ़ाने का विधायत लेके आगे। विधायक होने के नाते मैंने उसका फुर्जयोर विरोध किया। और अपनी तन्खा त्यादती उसका उप्योद किसानों के दुद दैद को कम करने करी किया। अपना विधायक नहीं रहा, पूरो विधायक बन लिया। इस सरकार में डीक, जब प्रदेश में वेरुश्क्यारी चरम पर हैं, ऐसे समय पर विधायकों की पंशन और वेतन गढ़ाने का नेने ले जाए। यह पर वाइट की गवाही में जेका कि मैं उस बढ़ी हुए पेंशन को स्विकार करूँ और इसे लिए में यह रणना इडिया है, कि जब तक मेरे नौजना इसाथीों को नौकर ही नहीं नहीं में जाती, जब तक मेरे नहीं जब तक मेरे विए जन संगीत कि सवाद लहरियों से संसक्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से, नकसलवादियों के गड़ ता, जोपड़ी से महलों ता, ठेलों से मेलों ता, पक्दंडियों से सडकों ता, गाउं से शेहरों ता, व्यापार से उद्योगों ता, राज़्डीती से कूटनीती ता, दखन न्यूज, आपके हद ता आप देख रहे हैं, दखन न्यूज